नहीं इंदिरा आवास नहीं जो है राशन कार्ड नहीं जो है पेंशन कुछ भी नहीं है। सरकार के कोई योजना नहीं है।
आपने क्या कदम उठाया जब आपको कोई पेंशन नहीं मिल रहा है, राशन नहीं मिल रहा, कोई कदम उठाया आपने?
कदम उठाए यहाँ से लेकर अपना क्षेत्र केवटी तक किए। महज कोई सुनवाई नहीं लेता है। बाबू आजकल के दुनिया है घूस के ज़माना।
जनप्रतिनिधि आपकी समस्याओं को नहीं सुनेंगे तो आपको दफ्तरों का, कार्यालयों का और सरकार के कर्मियों का चक्कर काटना पड़ेगा।
तो चक्कर तो काटता ही है सर। जब कोई सुनवाई नहीं करते चक्कर काट के चुपचाप बैठ गए चलो जो ऊपर वाला करेगा वही होकर रहेगा।
तो मतदान आप उनको करिए जो आपके सपनों को साकार करे।
इस बार एक एक बार ये सोचे हैं जो कोई व्यक्ति के वोट नहीं देना है। जब सरकार की तरफ़ से कुछ नहीं मिलता है तो कोई व्यक्ति के वोट नहीं देना है सबको फाड़ के फेंक देना है।
नहीं नहीं, गलत बात है ये। भारत के आप एक नागरिक हैं और आपको ये संविधान अधिकार देता है कि आप मतदान अपना करें, जरूर करें, वोट जरूर गिराइए। उस दिन आप घर में नहीं बैठे रहिए। वो हमारा जन प्रजातांत्रिक महापर्व है।
हाँ ये पर्व जी जी जी।
जिस तरह से छठ आपका महापर्व है, उसी तरह से मतदान करना भी वो आपका अधिकार है।
सर ये हाँ।
लेकिन आप चुनिए वैसे लोगों को। भारत अगर डिजिटल इंडिया बनना चाहती है तो बने, हमारी शुभकामनाएं हैं, क्योंकि हम भी अगर हमारा देश विकसित होता है तो उसमें हम भी विकसित होंगे। लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि ऐसा लगता है कि मदर इंडिया आपके स्क्रीन पे, एंड्रॉयड सेट पे जब ये न्यूज़ चलेगा तो आपको लगेगा कि आप मदर इंडिया देख रहे हैं। देखिए ये सीन है और ये देखिए, ये जो ये इनका मेन एंट्रेंस है, ये बरामदा है और आप इसके अंदर बिल्कुल खड़े होकर के, बिल्कुल खड़े होकर के आप नहीं जा सकते हैं, क्योंकि और ना ही खड़े होकर के रह सकते हैं।
नहीं खड़े होकर रह सकते। बहादुर दास।
यही घर है आपका?
जी घर हमारा है यहाँ यही घर है।
आपका उम्र क्या है?
उम्र जो है से करीब पैंसठ से ऊपर जा रहा है महज आधार कार्ड पर यदि कम कर दिया तो इस साल जो लग जाएगा साठ साल के।
सरकार की क्या-क्या योजनाओं का लाभ आप ले चुके हैं?
हम कोई लाभ नहीं हमको मिला है। बुज़ुर्ग हो गए महज अभी तक सरकार के कोई लाभ नहीं है, नहीं राशन मिलता है, नहीं कार्ड मिलता है, नहीं इंदिरा आवास, कुछ भी नहीं, नहीं इंदिरा आवास, नहीं जो है राशन कार्ड, नहीं जो है पेंशन, कुछ भी नहीं सरकार के कोई योजना नहीं है।
पेंशन? आपने क्या कदम उठाया जब आपको कोई पेंशन नहीं मिल रहा है, राशन नहीं मिल रहा, कोई कदम उठाया आपने?
कदम उठाए यहाँ से लेकर अपना क्षेत्र केवटी तक किए। महज कोई सुनवाई नहीं लेता है। बाबू आजकल के दुनिया है घूस के ज़माना। तो गरीब आदमी के नहीं घूस रहेगा, नहीं आपको पास हमारा काम होगा।
Panchayat का त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्था का जो निर्माण किया गया सरकार द्वारा, वो इसलिए किया गया है कि जनप्रतिनिधि आपके चौखट, आपके द्वार पे खड़े रहें, आपकी जन समस्याओं को प्रखंड मुख्यालय, फिर जिला मुख्यालय, फिर राज्य तक पहुंचाया जाए।
हाँ। हाँ।
तो क्या इसमें जो आपके पंचायत स्तरीय जो प्रतिनिधि चुने गए हैं वो विफल हैं या सफल हैं?
जी। हम जो है से उनको भी बताए जो मुखिया जी हमारा जो है कोई कार्ड नहीं है, राशन कार्ड भी नहीं है, और जो है से कुछ ये मिल नहीं रहा है सरकार तरफ से। जितना बाढ़ में जितना फ्री से लेकर राशन तक आया है, सरकार के एक कोई चीज़ एक दाना नहीं जानते, अपना मेहनत करके बाल बच्चे मिलकर नमक रोटी खाते हैं।
आप किस समुदाय, किस जाति से बिलोंग करते हैं?
हम हैं जो दास के, जो डोली उठाता है वो जाति में हम हैं।
और आपके जो मुखिया जी हैं, पिछले पंचवर्षीय योजनाओं में आपने चुना, आपने मत किया, आपने वोट दिया, तो उसमें आपके परेशानी को वो नहीं सुने?
जी। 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 कहाँ जब सुनता तो सब चीज़ मिल जाता।
पंद्रह तारीख को जो आपका पंचायत का election है, चुनाव है, पता है आपको?
election है। जी। जी।
फिर लोग आते होंगे आपके दरवाजे पे ढोल ताशा पीपी बाजा लेकर के और खुशामद करते होंगे।
जी, आते हैं। हाँ, सब चीज़ लेके आते, सब चीज़ लेके आता है। जी जी।
तो आप कैसे चेहरा को चुनना चाहते हैं?
हम जो हमको अब जो अच्छा लगेगा, जैसे जो देखेंगे दस आदमी जो जिसको दे रहा है, जो जिन लोग के काम नहीं हुआ है, जो आदमी दे रहा है तो उन, उन व्यक्ति के दे दिया जाएगा।
एक बात साफ हो गई है कि भीड़ की राजनीति भारत में अब स्पष्ट है। पीछे एक महिला से भी बात हुई, अभी श्रीमान से बात हो रही है। आप भीड़ की राजनीति, आपकी जो मजबूरी है, आपने आप मत करते हैं, आप वोट देते हैं, क्या समझ के वोट देते हैं?
हमार वोट देते हैं ये समझ कर जो हम लोग के भीड़ पर जो है सुविधा दे, सब चीज़ से सुविधा दे, ये लेकर हम लोग वोट देते हैं। और वो जो है जीत जाने के बाद कोई जो है सहायता नहीं मिलता है।
जनप्रतिनिधि आपकी समस्याओं को नहीं सुनेंगे तो आपको दफ्तरों का, कार्यालयों का और सरकार के कर्मियों का चक्कर काटना पड़ेगा।
तो चक्कर तो काटता ही है सर, जब कोई सुनवाई नहीं करते चक्कर काट के चुपचाप बैठ गए, चलो जो ऊपर वाला करेगा वही होकर रहेगा।
तो मतदान आप उनको करिए जो आपके सपनों को साकार करे।
इस बार एक एक बार ये सोचे हैं जो कोई व्यक्ति के वोट नहीं देना है, जब सरकार की तरफ से कुछ नहीं मिलता है तो कोई व्यक्ति के वोट नहीं देना है, सबको फाड़ के फेंक देना है।
नहीं नहीं, गलत बात है ये। भारत के आप एक नागरिक हैं और आपको ये संविधान अधिकार देता है कि आप मतदान अपना करें, जरूर करें, वोट जरूर गिराइए। उस दिन आप घर में नहीं बैठे रहिए। वो हमारा जन प्रजातांत्रिक महापर्व है।
हाँ, ये पर्व जी जी जी।
जिस तरह से छठ आपका महापर्व है, उसी तरह से मतदान करना भी वो आपका अधिकार है।
सर ये हम सर आपको जानते हैं, जैसे आपको हम खड़े किए, वहाँ जब आप घर जाकर बैठ जाएँगे तो फिर देकर वैसा व्यक्ति के क्या फ़ायदा मिलेगा, जो हमारे को इससे कोई लाभ ही नहीं मिलेगा।
लेकिन आप चुनिए वैसे लोगों को।
एक ठो जो है मंत्री के देते हैं तो वहाँ से तो सब चीज़ विकास करता है, वहाँ जो यहाँ आते आते मिलता भी नहीं।
ये आपका घर है और शौच, ये पन्नी आपको सरकार के द्वारा दिया गया है,
ऐसे पन्नी डाल के रहते हैं। जी नहीं, अपना पैसा के खरीद कर लाए हैं। जैसे आप मालिक हुए तो आपको माया लगा तो खरीद के दे दिया दो चार सौ के।
ना ही कोई शौचालय है।
पूरे छप्पन कोई शौचालय नहीं,
और दोस्तों, अभी बात करने से जो बात की शुरुआत थी उसमें आपको हमने कहा था कि भारत अगर डिजिटल इंडिया बनना चाहती है तो बने, हमारी शुभकामनाएं हैं, क्योंकि हम भी अगर हमारा देश विकसित होता है तो उसमें हम भी विकसित होंगे। लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि ऐसा लगता है कि मदर इंडिया आपके स्क्रीन पे, एंड्रॉयड सेट पे जब ये न्यूज़ चलेगा तो आपको लगेगा कि आप मदर इंडिया देख रहे हैं। देखिए ये सीन है। हम अपने साथी पत्रकार आफ्ताब साहब से कहना चाहेंगे कि असल तस्वीर लोगों के सामने लाइए। और ये देखिए, ये जो ये इनका मेन एंट्रेंस है, ये बरामदा है और आप इसके अंदर बिल्कुल खड़े होकर के, बिल्कुल खड़े होकर के आप नहीं जा सकते हैं, क्योंकि और ना ही खड़े होकर के रह सकते हैं।
नहीं खड़े होकर रह सकते।
जो प्रजातांत्रिक ढांचा है उसमें पंचायत का निर्माण इसलिए कराया गया था कि एक एक चेहरा और एक एक जन जन तक सरकार की योजनाएँ पहुँचे और विकास की लहर, विकास की हवा ऐसी चले कि हर एक चेहरा को छू कर आगे बढ़े। लेकिन ये देख लीजिए तस्वीर, ये जो चापाकल दिख रहा है, चापाकल कहाँ से आया?
जी सर, हम अपने कर्ज लेके लिए हैं, जो दस हज़ार रुपया कर्ज ब्याज पर लेकर तब ये चापाकल करवाए हैं। वही के ब्याज भरते भरते अभी बच्चा लोग जो एक बच्चा है जो बाहर में ब्याज ज़्यादा दिन हो जाता है तो लाते हैं, उनको दे देते।
कितने सदस्य हैं आपके परिवार में?
हमारे परिवार में जो है तीन ठो लड़का है, दो लड़कियाँ हैं, तीन ठो पोती है, एक ठो पोता है।
बेटा की शादी हो गई है,
एक ठो के हुए हैं, दो ठो कुमारा है, एक ठो के जो बैसाख में जो है से शादी करेंगे माझिल वाले के।
कैलेंडर भी दिख रहा है। अलब-, अलबत्ता कि हम नहीं दिखाना चाहेंगे आपको, क्योंकि हम किसी भी व्यक्ति विशेष या किसी भी चेहरा को हम प्रमोट नहीं कर रहे हैं और इसके लिए हम खेद भी और क्षमा भी चाहते हैं।
वो कैलेंडर जो रात को
आप ऐसे जनप्रतिनिधि को क्यों चुनते हैं जो आपके सपनों को तोड़ते हैं?
हम जो है से कोई के नहीं चिन्हे हैं, और नहीं चिन्हते हैं और नहीं कोई के लगाते हैं। जब जो दे दिया नहीं हमको नहीं पहचानेगा तो आप बाबू साहब के क्या पहचानेंगे।
कोई बच्चा को दिया, वो अपना टाट में उधर घुमा कर टांग दिया।
तो आपके जो बेटे हैं उनकी शादी हो गई है?
एक ठो के शादी है आ एक ठो दो ठो कुमारा है।
तो तो वो लोग कहाँ रहते हैं? इसी में रहते हैं?
सबको इसी में रहते हैं। आ अभी तो लड़का लोग बाहर चला गया है।
तो आप उनको भी राशन, पेंशन या आवास कुछ भी नहीं?
कुछ कुछ भी नहीं। कहे तो सरकार के कोई योजना योजना नहीं मिला। देखिए जो एक बाथरूम के लिए भी जो यहाँ भी जगह नहीं है, नहीं मिल रहा है।
आपने आवेदन किया था?
हाँ आवेदन किया था। आवेदन किए थे, जो शौचालय बना रहा था तो कहे जो हमको भी बना दो तो कहा है आपको नहीं होगा। कोई ठेकेदार जो था वो कहा जो है से आपको नहीं होगा। तो नहीं होगा तो चलो जैसे जब बाध बन है उसमें जो है से बेटिया, बहू, पत्नी अपने सब बाहर जाते हैं।
आपने कोशिश नहीं किया, आवेदन नहीं किया?
बहुत कोशिश बहुत कोशिश की है सर, कोशिश में कमी नहीं है। ऐसा कौन नहीं होगा जो अपना घर के लिए जो है और दस गो के लिए जो है कोशिश करेगा जो हमारे गरीब भाई को अच्छा रहे।
तो तो जो Panchayat प्रतिनिधि हैं, सरपंच है, मुखिया है, समिति है, परिषद है, जिला परिषद सदस्य है,
सबको कहे, कोई नहीं सुना तो क्या करे बाबू साहब, हम तो अपना शांत हो गए। तई के बाद कोई अबे नहीं किया जो है से उनको कहते।
एक बार तस्वीर दिखा,
ब्लॉक में ब्लॉक में जाकर, ब्लॉक में जाकर एक सौ बेर राशन कार्ड को हम सामान बना के आया है, महज अभी तक राशन कार्ड नहीं आया है।
रिसीविंग है आपके पास?
रिसीविंग होगा, बाढ़ में तो इतना पानी था, सब गिर गया था, तो जो है से दूसरे जगह गए, सब भस के चला गया।
बाढ़ राहत का छः हजार रुपया मिला?
कुछ भी नहीं मिला है, एक पैसे नहीं, बाढ़ राहत के एक कतला दाना भी नहीं मिला है। और पैसा कहाँ से छः हज़ार आएगा? दो मरतबे मिला था छः हज़ार का रुपये, मैं इस बार जो है एक ठो अनाज भी नहीं आया तो पैसा कहाँ से आएगा?